तो आज हम आरम करेंगे केतु के बारे में the nodes राहूरू अन केतु तो एक node है South Pole और एक node है North Pole जसको राहू और केतु की संग्या दी गई है अर्थार्थ जो सिरे हैं उनको रावर केतु के संगया दी गई हैं मूलते पातविंदू हैं ये कोई ग्रह नहीं है लोग इनकी दृष्टियां मानते हैं 159 लेकिन ये इस तरीके से मूलते इनकी आमने सामने की दृष्टि है अर्थार्थ जो जो राहू है और जो केतु है इनकी दृष्टियां यदि देखी जाएं तो चैनम पत्रिका के भीतर ऐसा कुछ ग्रंतों में लिखा है लेकिन खिंतु उसके जो प्रभाव हैं वो देखे नहीं गए हैं इससे कोई अधिक मन में विचार बना लें कि पैसे तो इसके बारे में कहा गया है कि साथ पाँच और नो दृष्टियां इनकी कही गई है अरतार यदि राहु यहां पे बैठे हैं तो इसकी दृष्टि यहां होगी यहां होगी यहां होगी मान लीजिए यहां बैठे हुए हैं तो यहां होगी यहां होगी और यहां होगी ठीक है ना सामने के बाव पे तो होती होती है और उसके त्रिकौन बाव पे वे होती है उसी तरीके से के तूँ लेकिन इसका जो प्रभाव है वो देखने को ऐसा मिला नहीं है कि इसकी जब दृष्टी यहां है तो इसको यहां से भी विचार करना चाहिए वहां से भी विचार करना चाहिए राहु केतु की जो दृष्टियां हैं जहां भी राहु बैठे होंगे वो उससे केवल साथमें स्थान पे दृष्टी के ही उसके प्रभाव देखने को मिले हैं उसके अन्यता उसके प्रभाव कोई भी अधिक देखने को नहीं मिले मान लिजिए उसमें हम पांचवें स्थान पर भी दृष्टी बनाया उसकी तो उसके प्रभाव देखने को नहीं मिले यदि प्रभाव देखने को नहीं मिले तो उसका प्रियोग भी क्या रह जाता है वैसे तो हर ग्रह की दृष्टी किसी भी ग्रह की दृष्टी कोई भी प अभाव के उपर होती है कहीं पे एक पद कहीं पे दो पदी मतलब उसको लिखा एक और यदि हम ताजिक शास्त्र पढ़ते हैं तो आगे चलके आप लोगों को पढ़ाएंगे तो सूर्य पंद्रा, चंद्र, बारा, मंगल, हाट, बुद्ध, जहां तक मुझे ध्यान है साथ, ब्रस्पति, नो, शनी, यह हो सकता है मैं रसे तुरूटी भी लग जाएंगे नो, एक, दो, तीन, चार, पांच, शुक्र, साथ, सैद ऐसे इसका वो है अर्दार जिस भी स्थान में सूर्य विद्धमान होंगे वो उस स्थान से पंद्रा अंशों तक मानली जी सूर्य यहां पे विद्धमान है और यहां पे यह पंद्रा अंशों पे विद्धमान है यह पंद्रा अंशों पे विद्धमान है तो इसका अर्थी हुआ कि इसका प्रभाव यहां भी पंद्रा अंशों तक बना रहेगा मतलब उसका कितनी ऑर्बिट बताई पंद्रा अंशों की तो वह अपने आगे पंद्रा अंशों तो अब इसको यह दिदेखा जाये तो एक तो सूर्य की द्रिष्टी होगी सप्तम सीधे रूप से और यह अपने आगे भी पंद्रा अंशों तक प्रभाव डाल दालगा और पीछे भी पंद्रा अंशों तक प्रभाव डालेगा तो अब इसको क्या समझना चाहिए इसकाड़ यह हुआ कि हर ग्रहए की द्रिष्टी हर भाव पे होती है ठीक है? यदि और भी ध्यान से देखें तो पराशर सिद्धान्त के भीतर ही आता है जहां पे राशी द्रिष्टी फलम मूलते से जैमनी सिद्धान्त बोल देते हैं किन्तु ये अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो पराशर के भीतर ही है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा चर राशियां चर राशियां कौन से उते हैं मूवेवल एक चार साथ और दस चर राशियां स्थिर राशियों को देखती है ठीक है जो मूवेवल साइन है वो स्थिर राशियों को देखते हैं लेकिन अपने साथ वाले को नहीं देखते अर्त अर्त यहां यदि कोई ग्रह बैटा होगा प्लैनेट वो यहां देखेगा वो यहाँ देखेगा और वो यहाँ भी देखेगा ठीक है दूसरा सिद्धान्त स्थिर राशियां एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, और बारा स्थिर राशियां चर को देखती है अपने साथ वाली को छोड़के तो स्थिर राशी यह है इसको नहीं देखेगी तो यह किसको देखेगी? इसको देखेगी ये इसको देखेगी और ये इसको देखेगी ठीक है तीसरा सिद्धान्त दी सुभाव राशियां दी सुभाव राशियों को देखती है एक, दो, तीन, चार, पाथ, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा तो दी सुभाव कौन सी हो गई? तीन, छे, नो, और बारा अड़तार जो ग्रह यहां बैटा हुआ है वो इस राशियों में बैटे हुए ग्रह को भी देखेगा जो इस राशियों में बैटा हुए ग्रह है वो इस राशियों को भी देखेगा जो यहां बैटा हुए यहां बैटा हुए यहां भी देखेगा इसका अर्थ यह हुआ कि हम ऐसा नहीं कह सकते कि जो कोई भी पत्रिखा के अंदर कोई भी ग्रह है वो एक दूसरे के ऊपर प्रभाव ने डालता हो यहां तक की यदपी ये भी कहा गया है कि 6-8 और 2-12 अर्थार्थ एक ग्रहयां बैठा हुआ एक ग्रहयां बैठा हुआ है तो इससे इसका संबंद है छटे का और इससे इसका संबंद है बारवे का यह भी एक प्रकार से एक दूसरे के उपर द्रिश्टी देते हैं लेकिन इसको प्रियोग नहीं लाते हैं अर्थाथ यह इनका कोई औचित्ते नहीं है देख भी रहे इनका लेकिन कोई असर नहीं है इसे प्रकार से दो बारा अर्थाथ एक ग्रह से एक ग्रह बार्वे में बैटा हुआ है और एक ग्रह से एक कोई ग्रह यहां बैटा हुआ है इससे यह बार्वा हो गया और इससे दूसरा हो गया कोई ग्रह यहां बैटा है कोई ग्रह यहां बैटा है कोई ग्रह यहां बैटा है इससे यह बार्वा हो गया इससे दूसरा हो गया ठीक है तो जो ये द्रिश्टियां बताई छे और आठ और दो और बारा ये न्यूटल है इनका कोई और चित्त नहीं है लेकिन फिर भी ये तो कहा है ये देख रहे हैं तो इसका ये आर्थ हुआ कि पूरे उसके भीतर जनम पत्रिका के बीतर हर ग्रे हर ग्रे के उपर अस्प्रभाव डालता है अचारे श्री क्या कहते हैं जिस प्रकार से एक वेंजन बनाये जाता है भोजन ठीक है उसमें कुछ नमक है कुछ हल्दी है कुछ जीरा है कुछ मिर्च है तो सब का सम मिलके एक वेंजन बनता है और उसका एक स्वाध आता है उसी प्रकार जनम पत्रिका के भीतर सभी घटक एक दूसरे को प्रवावित करते हैं लेकिन उसमें से कोई ऐसी चीज होती है जैसे आप भी बहार जाते हैं तो आप भी यह कहते होंगे कि इस वेक्ति का जो खाना पीना है उसमें हमें यह चीज बड़ी अच्छी लगती है यह स्वाध इनका बहुत अच्छा है कहीं पर हींग का कुछ अलग देखने को मिला है कोई गाजर का हलवा कुछ विशे इस तरीके से बनाता है इस प्रकार से जनम पत्रिका में भी हर कोई ग्रह या कोई कोई भाव इतना ज्यादा तेज पूर्ण होता है कि उसका पूरी जनम पत्रिका के उपर ही प्रवाव देखने को मिलता है आज एक उधारन जनम कुणली भी आपको थोड़ी देर के लिए बताते हैं आज एक वेक्ति का संपरक आया तो उसके भीतर दस ग्यारा तो यह हो गया छे और यहां थे शनी यहां थे राहु और यहां थे मंगल अब यह जनम पत्रिका का एक विचार आया हुआ था तो इनके सामने मेरे जो प्रश्णत है वो थे सबसे पहले कि दशा के अनुसार कि पिछले कुछ दिनों में क्या कोई घर में व्रद व्यक्ति विशेशकर दादी के स्वास्ते में कोई दिक्कत हुई दोसरा क्या पूर्वकाल में पित्ता के क्यरित्र पे कोई दाग लगा तीसरा क्या कोई मानसिक व्यथा लगातार बनी हुई है अब इस पत्रिका में ऐसा क्या था जिसके कारण से ये बोला गया तो उन्होंने कहा कि पीछे जो एक संकर्मन काल था कोविड पीरियड उसके भीतर इनकी दादी नहीं रही ठीक है क्या कभी पिता के चरित्र पे किसी प्रकार का दाग लगा उन्हें कहा कि क्योंकि वो एक बहुती नियम पसंद वैकती थे तो उनको ऐसा लगता है कि हमके सह कर्मी ने उनके उपर यह का कि यह हमें गलत तरीके से जोर जबरदस्ती करके कारे करवाते हैं तो इनका जो वैवार है वो उचित नहीं है तो उनका विभाग यह कारवाई भी हुई लेकिन सब कुछ ठीक हो गया बाद में है तीसरा क्या कोई मानसिक व्यादा उन्होंने का कि मैंने इसी कारण से आपको संपर्क किया है अब इसमें यदि देखें और यहां थे शुक्र और सूरे शेक साथ जो पत्रिका यहां थे बुद्ध और यहीं थे ब्रस्पति जो इस पत्रिका को देख रहे थे जो पत्रिका पढ़ना शुरू किया तो इसमें आये संतान चिंता ऐसा देखने को प्रतीत हो रहा है अब संतान चिंता आप कैसे भी पकड़ने का प्रयास कीजिए आपके पास अपने हुप करने अपने माध्या में आप गुणी जोत्षी हैं और जोतिस जानते हैं लेकिन जिस समय उनकी तादी संकर्मन काल में उनका साथ छोड़के गई उसके कुछी दिनों बाद उनकी जीवन साथी को ऐसा प्रतीत हुआ कि कोई शुब समाचार होने वाला है किन्तु जो उनके चिकित सकते उन्होंने का कि जो शुब समाचार है वो शायद हो सकता है ठीक प्रकार से ग्रो नहीं हो रहा है तो आप अपने इच्छा से निर्णे ले लीजिए और क्योंकि वो हो नहीं पाया और वो टर्मिनेट हो गया डिस्ट्रब हो गया अब यहां पर बात आती है सारी की सारी की व्याख्या क्यों करी गई मंगल बार्वेस्थान में बैठे वे शनी और राव को देखता है घर का कोई व्रद जा चुका और वापस आना चाहता है और जब वो वापस आ रहा है तो फिर दुबारा से उसके रास्ते में रुकावाट उत्पन हो गई और उन्होंने का है कि यही हमारी मांसिक चिंता है कि ऐसा हुआ क्यों और क्या हमें इसके बारे में आगे निर्णे लेना चाहिए या नहीं लेना जही है तो जनम पत्रिका में हर भाव हर भाव से जुड़ा हुआ है उसकी घटना एक दूसरे से जुड़ी है आप उनको कैसे देख के अपने अर्थ की बात समझ पाते हैं इश्वर ने कितना आप लोगों को आशिरवात दिया है आपकी बौधिक शमता तारकिक शमता कहां त संतान उत्ति ऑगी और मिया नहीं तो संतान उत्ति पकाए लिए तो दो ऋछ है वो चैइए ऐसा तो गाभाने कि वहाई संतान उत्ति कोई विक्ति अकेले कर लें जिब उनकी Maz fu और जीव की पत्रिका देखी है तो उसमें था मा वस्य आ और पिछली कख्षा में आपको जब जुब राहू की कक्षा में पढ़ाया था. टे बताया था किया मवस्य अपने आप में क्अई बार दोश कारक होती है. और उनकी पत्तरिका में जो पंचमेश थे आ ऐ मजटना प्त्तरिका में जाके नीच अवस्था में थे और सब्तमाश पत्रिका में D7 में भी डिस्टरप्ट थे तो पता लगता है कि हाँ ये समस्या कहीं गंभीर है इसलिए जरम पत्रिका को बहुत ही शुक्षमता से गहराई से देखिए और कारक्तत्वों को याद रखिएगा तभी आपको उससे संबंदित परिणाम देखने को प्राप्त होंगे निस्वार्थवाव से तो आज की व्यक्षमारम करते हैं केतू के उपर और यह सारी बातें के उत्पन वही राहू और केतू की दृष्टी के कारण से क्या राहू और केतू की दृष्टी होती है या नहीं होती है मेरे अनुसार जो मेरे अपने शुक्ष द्रिष्टी ही प्रियोग में आती है अन्य द्रिष्टी है इसकी कोई प्रियोग में नहीं आती है आप करने को इसमें जितनी मजी द्रिष्टी लगाई है तो आज हम आरम करते हैं व्याक्ष्या केतु की और केतु संतानकार की है केतु केतु क्या है पता का है ठीक है पता का शिखी शिखी का अरत होता है आप अपने चैट बॉक्स के माद्देम से अपने प्रशन पूछते रहा सकता है शिखी का अरत होता है चोटी पता का कार्थ होता ध्वज फ्लैग जंडा ठीक है और इसकी क्या व्याख्या है दी गई है अब उनके उपर विचार करते हैं चंडिश्वर मात्राएं गलत हो जाएं तो उसके लिए समाच आते हैं गनेश्देव की उपाष्णा गनपती उपाष्णा ठीक है वेद्ध डॉक्टर स्वान कुट्टा मुर्गा प्रॉक्ष्णा तूपर क्लोज़्ज्ड़्टा गंगस्णान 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 महान तप संपदा प्रदान छोड़ना मंत्र शास्त्र अति अध्यात्मेक जलता कुशी इसको बोलते हैं आमपिट बगल आंक का भेंगापन अपंगता त्वेच्चा का रंग उडजान पुडजान कांटा म्रग इरन वेदान्त रोग संसार से विरक्तती आज स्टाइलस ठीक ने चल रहा है पिछले कुछ दिन से राहू केतु इसमें दादा नाना ये दोनों अरता थी ये व्रद लोगों के लिए भी बता रहा है शिवदाश बंधन मुक्ति शिवदाश द्वज ये सब केतु के कारक्ततो बताए है केतु यदि शुब स्थानों में हो तो व्यक्ति की पता का बढ़ती है अरता है तो उसका ध्वज बनता है जनम पत्रिगा में किस स्थान में केतु हो उस स्थान के कारण से व्यक्ति के जीवन में उसका ध्वज बनेगा लगन में है तो स्थान के कारण से दूसरे स्थान में है तो उसकी बोली के कारण से तीसरे स्थान में है तो भाई बेनों के कारण से ऐसा देखा गया है लेकिन वहां पे वो शुब राशियों में ये शुब बली भी बैठा होना चाहिए ठीक है किसी को शिखी भी बोला अरतार जो व्यक्ति की जो चोटी का स्थान होता है उसको भी शिखी कहा जाता इसके अंदर गनपती की उपासना जब केतु को प्रशन न करना हो तो गनपती की उपासना करने चाहिए भगवान चंडेश्वर की उपासना करना चाहिए वैद यदि केतु जनम पत्रिका के अंदर बलवान हो तो व्यक्ति वैद हो जाता है क्यों अश्वनिनक्षत्र के कारण से अश्वनिनक्षत्र में कहा गया है देवताओं के वैद ठीक है तो इसका अर्थ होता है इनके पास यूतियां होती हैं ट्रिक्स होती हैं जिनके कारण से ही लोगों का उप्चार कर सकते हैं वैद का अर्थ वैद तो ही है इसके अलावा भी इसके जो यूति पूर्वक आपके समस्याओं के हल निकाल दे वह भी वैदी होते हैं संपदा प्रदाता मरलब केतु लगन में बैटा हो तो बड़ी जल्दी चीज़ों को छोड़ देता है इसका मो भंग हो जाता बहुत सारी चीज़ों से मंत्र शास्त्र अर्था जो बहुत ध्यात्मिक दार्शनिक विच्वार वाले होते हैं वो केतु के भीतर आते हैं स्वान अर्थार्थ कुट्टा डॉग यदि हमारे लिए कुट्टा पालना डॉग पैट्स वगर अच्छे रहेंगे कैसे रहेंगे केतु से देखना चाहिए या कई बार जब उपाय खंड में आता है कि केतु कहीं समस्या दे रहा है तो जहां पर ऐसी संस्ता हैं जहां पर जो कुट्टे का संद्रक्षन करती हैं उनको दान देने से भी एतु की पीड़ाएं समापत होती है मोक्ष अल्ट मूल अंतोगत्वा यह क्या है मोक्ष प्राप्ति के लिए अल्ब सब कुछ छोड़ दीजिए उसका कारण क्या है जो हमारे रावु महाराज है जो हमारे राहु ग्रे है वो भोग का कारक है उसमें सब कुछ चाहिए साउथ पॉल है ना यह दक्षन ग्रोफ तो वहां से तो अंदर एंट्री करता है और दीरे दीरे करके वो के तुप की तरफ से वहां से एकजिट कर जाता है अर्थारत एक की तरफ से तो सारा एंट्री चाहिए और दूसरी की तरफ से सारा एक्जिट चाहिए इसी कारण से इसको मौक्ष प्रदाता का है जो चीजों को छोड़ने के लिए का जाता है एक सेकंड तो यदि किसी वेक्ति की कोई चीज छुड़वानी हो एडिक्षन चुड़वाना हो कुई लट्थ चुड़वानी हो तो केतु की दशा अंतरदशा प्रतंतरदशा उसमें चुड़वा देनी चाहिए छोड़ देता वेक्ति टीवी अटथा टीवी का रोग च व्योट यगर क्लोसिस होती है गंगा में सनान ये तीर्थ करवाता है केतु की दशा अंतर दशा में व्यक्ति को एक प्रकार से तीर्थ की प्राप्ति होती है साथ इसमें गंगा का सनान वैसे भी समझ लेना चाहिए कि इस समय उसको यदि केतु की दशांतर दशा आ रही है तो वैक्ति को स्वैम भी गंगा सनान कर लेने जाए गंगा का सनान कोई यह नहीं से गंगा से इसनान है इसकार थी है कि पवित्र सरोवर के सनान भी है या मन का मैल साफ कर देना धो देना केतु की द attracted Shana में कहा गया है महान तप क्योंकि कई चीज़े हमारे मन के अंदर सपति और उनको छोड़ने के लिए जब तक का उनको छोड़ेंगे नहीं वह। मनने देर तक बसी रहेंगे इसलिए कँएगा ऊपने से दूर करना चाहते हैं विरक्तिती करना चाते उन चीजों की, तो उसी कारण से उसे गंगासनान करा है, महान तक, केतु एक महान तपस्वी है, ये वहां तक लेके जाता है वैक्ति को, जहां तपस्यक की अती हो जाती है, दोई ग्रहे हैं, एक शनी और एक केतु, जो आपको महान तक लेके जाता है, बंधन से मुक्ति, कई बार इसमें कारावास से मुक्ति भी देखा जाता है, ये भी केतु से आती, कई बार वैक्ति किसी संकट में फसा हुआ हो, संकट के अंदर उलजा हुआ हो, तो उस समय पे यदि केतु की दशांतर दशा आ जाए, तो कह देना चाहिए, अब आपके जो बंधन हैं, वो मुक्तोंने वाले हैं, आख में भेंगापन, दूसरे स्थान में यदि केतु बैटाओ, तो वैक्ति के साथ कई बार आखों संबंदी रोग देखने को मिलें, और खासका जो स्कुन्ट होते हैं, वो भी देखने को मिलें, या कई बार ऐसे वैक्ति अपनी ए चन्चलता क्यों क्योंकि ये साप की पूँच है और सर्प की पूँच जो है अधिक चंचल उती उसके मुख से जादा वह अदलती बदलती रहती है इसी कारण से इसके इंदर चंचलता बहुत चुपई है कुशी आमपट जो हमारी बॉड़ी पार्ट के इंदर आमपट है व और जो केतु यदि पेड़ी तवस्ता में और पहले भी बताया था शनी और केतु का इखटा होना विशेस कर किसी अंग में कई वर्ष ठिलता लेके आ जाता है उस अंग के कारे को दीरे-दीरे रोकता है तो अच्छा के रंग का उड़ जाना अभी आप कुछ लोगों के देखते हैं कि कभी-कभी उनके धे के उपर, तन के उपर, शरीर के उपर वाइट पैचिस की, सफेद दाग की समस्या बन जाती है वो केतु सूरे के सहयोग से बनती है और कभी-कभी केतु भी उसमें एक बहुत ही बड़ा भूमी का निभाते हैं वेदान्त जब पून वेद हो जाते हैं तब उसी को वेदान्त का आगया है तो जो महान तरह के व्याख्या हैं उनके द्वारा केतु के बारे में देखा है फ्लॉस्पिकल बोलता है इसको दर्शन शास्त्र रोग जैसे पहले बताया था शनी से चटास्तान शनी और कुसी परकार से केतु से चटास्तान और केतु ये दोनों ही रोग के खारक बताये गए रावु एक बार को हो सकता है रोग ना भी दे केतु तो रोग देई देता है संसार से विरक्त थी केतु प्रदानवेक्ति को कटा कटा सा रहता आइसोलेशन एकांत वास में रहना पसंद करता है मुर्ग हिरन है अभी बताया था कि जितने हिरन है मुर्गा है स्वान है यह सब केतु के शाषन में आते हैं जब उपाय खंड कराएंगे तब पता लगेगा इनका प्रियोग कैसे किया जाता है इसके बाद आया दादा नाना या दादी और नानी इन सब के बारे में यदि विचार करना हूँ तो रहु केतु से करना चाहिए जितना ये शुब राशियों में बैठे होंगे उतना ही दादी का, दादा का, नाना का, नानी का साथ अच्छा प्राप्त होगा और शिव का द्वास, जो भगवान शिव की उपासना करने वाला है, वो केतु है और ध्वज, ध्वज के बारे में पहली दो-तीन बार संकेत दे दिया, ध्वजकार्थ क्या होता है तो इस प्रकार देखें, तो केतु अपने आप में वो ग्रह है, जहां से किसी भी चीज के लिए छोड़ने के लिए बताए गया है अरतार कोई भी चीज छोड़ने हो, केतु के साथ में यदि दशा अंतरदशा चले तो उसको छोड़ सकते है अपने उपर किसी प्रकार का दोज का निर्मान करना हो, कि आपकी प्रसिद्धी प्रचार खूब बढ़े तो भी केतु का प्रियोग करिए, केतु की दशा अंतरदशा का प्रियोग किया जा सकता है इसके उपरान्था आजम करेंगे दश्मीतिति शाशक कौन है इसके यम धर्म राज कौन से स्थान पर वास करती है जरम पत्रिका के दस्वे स्थान पर तिथी कौन से होती है पूर्णा तिथी तिथियों के वर्गी करण क्या है एक दो तीन चार पाच छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा और पंदरा पंदरवी तिथी पूर्णमाशी भी होती है अम अवस्या भी होती है इसलिए तिथियों सोला बन जाती है तो एक छे, ग्यारा, नंदा, आनंद देने वाली, दो साथ बारा, बद्र, बद्र, अर्थार, जेंटलमेन, वेद पाट, तीन आठ, तेरा, अर्थार, जेतिति, विजे, चार, नो, चौदा, अर्था, रिक्ता, सुनापन, और पाँच, दस, पंद्रा, पूर्णा, जो पूरा कर देती है, ठीक है, एक, पाँच, ग्यारा, नंदा, तितियों के स्वामी होए, शुक्र माराज, आगे भी पढ़ाएंगे, भद्र तितियों के स्वामी होए, बुद्ध माराज, जै तितियों के स्वामी होए, ये ग्रहों की बात कर रहा हूँ, मैं, वैसे इनके स्वामी देव अलग हैं, जैसे मैंने बताया था, दश्मी के यम है, ठीक है, ये ग्रह इनके उपर कौन से शहसन करते हैं, तो जै तितियों के होए, मंगल, रिक्त तितियों के होँ, शनी, और पॉर्ण तितियों के ब्रस्पति, तो दस्मी तितियों के पॉर्ण, पांच वी तितियों पूर्ण, और पंदरवे तितियों पूर्णी है दस्वें स्थान के उपर वास करती है दस्मीति थी और इसके स्वामी है यम यम का अर्था धर्मराज जैसा है वैसा ही मिलेगा इनके जीवन में यह देखा गया है कि कारे के कारण से निजी जीवन में या निजी जीवन के कारण से कारे में कि संतूलन नहीं वैठता या तो काम में इतना अधिक व्यस्त रहेंगे कि निजी जीवन में जो बाकी चीजह उनके तपर आनंदी नहीं होगा उनका सबकुछ आस्तै रहे कि कारे पे कोई ध्यानी नहीं दे पा रहे होते हैं तो दश्मितिती जब भी पढ़ें किसी भी वैक्ति को तुरंत दस्वाभाव देखना चाहिए और यह पूछना चाहिए कि इनके जीवन में जो कारे है प्रोफेशन है उसके कारण से निजी जीवन पे कितना सम ध्यान दे पा रहे हैं या ऐसा तो नहीं है या अपने आप में उल्जे रहते हैं और अपने कारे पे ध्यान ने दे अर्थाथ यह देखा गया है कि समय को या तो बहुत अधिक प्रियोग कर रहे होते हैं या फिर समय का यह प्रियोग करना जानते ही नहीं है इसीलिए कहा गया है दूसरी बात शास्त्र ऐसा कहते है अचारे मिष्ठ जी ऐसा कहते है कि विशेश्कर जिनका जनम दस्मी तिति को वा है और दस्मी तिति वाली दिन महिने में दो बार दस्मी तिति आएगी तो राजमा लोपिया छोले ये उस दिन थोड़ा सा खाने से वर्चित रखें बाके सब दिन प्रियोग करें अन्यता दोश बढ़ना सुरू हो जाता है वैसे अगर देखें तो उनका महुर्शास्तर का या उनका विचारिय भी हो सकता है कि ये तीनों वस्तुएं कहीं ना कहीं वाईयू कारक होती है गैस बोलते हैं जिसको तो भोजन में इस तरह की हो सकता है ये समस्यां बनाती हो कि वैक्ति को अधिक एसेडिटी गैस बनती हो इसके कारण से और दश्मी के जन्म के प्रभाव में और वो अपने कारे को अस्तिवेस्त कर सकता है इसी कारण से हो सकता हम ओर्त विज्ञान ने अचारे मिश्र जी ने ये सब विचार कहा हो तो आज दुबारे से एक बार पूरी पत्रिका पूरे इसको समप करते हैं आज हमने पढ़ा केतू केतू की दृष्टी है सब्तम अर्तार जहां भी केतू बैठेंगे उससे साथ में भाव को देखेंगे राहु के तरही इसके उपरांत हमने साथी थोड़ा सा समप बताया सूरे जिस भी स्तान पे बैठते है उससे पंदरा डिग्री आगे और पंदरा डिग्री पीछे तक अंदरांश पे असर प्रभाव रखते हैं चंद्रमा बारा मंगलाठ बुद्ध साथ वो सकता है इसमें थोड़ा सा अंतर हो उसके लिए मैं श्रमा चाहता हूँ ब्रस्पती नो शनी नो और शुक्रसाथ उसके बाद फिर और भी थोड़ा वरगी करन बता दिया था चर राशियां जैमनी सिद्धान्त के अनुसार चर राशियां स्थिर को देखती है स्थिर राशियां चर को देखती है और दी सुभाव दी सुभाव को देखती है उसके उपरांत बताया कि एक जनम पत्रिका का विचार बताया कि कैसे विचार करना चाहिए दोश कहा से अत्पन्य क्या हो सकता है फिर उसके बाद केतू की व्याक्या रम करी केतू जंडा है ध्वज, फ्लैक, जंडा, पताका, शिखी और चोटी और उसके उप्रांद बताया है के तू चंडिश्वर की पूजा गनेश भगवान की उपासना से प्रसंद होते हैं केतु के द्वारा वैद डॉक्टर को देखना चाहिए, स्वान अर्थार्थ कुत्ते को डॉक को देखना चाहिए, मुर्गे को देखना चाहिए, मोक्ष प्राप्ति को देखना चाहिए, टीबी को देखना चाहिए, गंदासनान को देखना चाहिए, महांतब बंदन मुक्ति, डादा दादी नाना नानी इनको देखना चाहिए, शिव के भकतों को देखना चाहिए, ध्वज को देखना चाहिए, किसी भी चीज को छोड़ना हो तो केतु से विचार करना चाहिए, रोग, अर्थात केतु से चटे स्तान में रोग विचार करना चाहिए, वेदान्त, साम्पिट में होने वाली समस्य चंचलता संप न विरक्तिति मन्थ शास्त्र के बारे में कहा यह इस परकार से आमने केत्व कह रगता टो पड़े शात में पढ़ा दashma तिथि और साथ में पड़ा तिथियों के वर्गी करण, तिथियों के वर्गी करण पाँच पाँच की संख्या में आएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, प्रत्मा, दित्या, तिर्त्या, चतुर्ति, पंचमी, शष्टी, सप्तमी, अस्टमी, नौमी, दसमी, एकादसी, आशिया, अमवस्या, पहली तिथिया, नंद तिथिया, दूसरी तिथिया, भद्र तिथिया, तीसरी तिथिया, जय तिथिया, चौती तिथिया, रिक्त तिथिया, और पंचमी तिथिया, पून तिथिया, इनके जो ग्रह इन पे स्वामी होते हैं, नंद तिथियों के शु जैसे प्रत्मा के अगनी होते हैं, दित्या के ब्रह्मा होते हैं, तित्या के गौरी होते हैं, लेकिन ग्रहे इनके कौन से स्वामी होते हैं, ग्रहे इनके उपर क्या दिपत्ते रखते हैं, दस्मी तिति दस्वे स्थान पर शाषन करती है, दस्मी तिति के दिन जो लोगों का जन्म होता है, उसमें यह देखा गया है, या तो अपने कारे के कारण से निजी जीवन में बहुत अधिक ध्यान नहीं दे पाते हैं, या निजी जीवन में इतना ध्यान दे रहे होते हैं कि कारे में ध्यान निन देपाते हैं पर सकता है इनके बीचे इनका यह विचार हो कि इससे वायू अधिक बनती है चैस अधिक बनती है तो इस परकार हमने आज कीतु और कीतु से सम्मंदित व्याक्याओं को पूरा किया अब आप लोगों के जो भी प्रश्न है आप वो पूछ सकते हैं